नमस्कार दोस्तों, क्या आज के मुकाबले में रोहित और सूर्या दोनों ही फिर फ्लॉप होने वाले हैं? और दोस्तों यूएसए का वो कौन सा प्लेयर है जो आपके लिए ग्रैंड लीग विन करा कर देगा, सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे। यूएसए से सावधान रहना पड़ेगा क्योंकि ये भिखारियों को हरा कर आ रहे हैं। हालांकि भिखारी तो हारने लायक ही खेलते हैं, आज भी आपने देखा होगा जैसे खेल रहे हैं वो। खैर छोड़िए, इसके बारे में चर्चा हम बाद में करेंगे। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना आप मत भूलिएगा मत भूलिएगा। हम बात करेंगे दोस्तों आपके लिए सबसे पहले Telegram चैनल के बारे में। जिस भाई ने भी ज्वाइन नहीं किया हो हमारा Telegram चैनल, वो ज्वाइन कर ले। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपके लिए क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ज्वाइन कर कर सबसे पहले नोटिफिकेशन ऑन रखिएगा। यहाँ पर आपके लिए क्या मिलेगा, फ्री गिव अवे मिलेगा, आफ्टर टॉस अपडेट मिलेगी और best combination small league plus grand league दोनों के लिए आपके लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन मिलने वाला है। तो आप एक बार जरूर इसे ट्राई कर कर देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों आपके लिए वेन्यू के बारे में। Nassau cricket stadium, international stadium में मुकाबला खेला जाएगा, जहां की विकेट के बारे में कहा जा रहा है कि बड़ी टफ विकेट है। जी हाँ दोस्तों, बड़ी टफ विकेट है और एक्चुअल में है भी ऐसा ही है कि टफ विकेट है और यहाँ पर खेलना बड़ा मुश्किल हो रहा है, खासतौर पर बल्लेबाजों के लिए। लेकिन गेंदबाजों का हेवन है, गेंदबाजों का स्वर्ग है, गेंदबाजों के लिए काफी ज्यादा मदद यहाँ पर मिल रही है। तो दोस्तों हमें उसके अकॉर्डिंग ही टीम तैयार करनी है। आप अरे मैं आपके लिए एक बात स्पष्ट अभी कर देता हूं, भारत पहले खेलेगी तो हमारी टीम कुछ और होगी और यूएसए पहले बल्लेबाजी करेगी तो हमारी टीम कुछ और होने वाली है। इसलिए बार बार बोल रहा हूं कि आप Telegram ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप देखोगे टोटल छह मुकाबले वेन्यू पर खेले गए, पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए तीन मुकाबले, दोनों में ही तीन तीन मुकाबले बन किए। एवरेज के बारे में बात करें तो एवरेज आप मानकर चलिएगा इस पर एक सौ दस के आसपास आप मानकर चल लीजिएगा, लेकिन वो एक सौ तीन से एक सौ आठ के बीच एवरेज आ रहा है। यहाँ पर आप देखोगे हर बार एक सौ पचास प्लस से नीचे ही स्कोर बना है, मात्र एक बार एक सौ नब्बे एबव बना है, वो भी कब बना था दोस्तों, सॉरी एक सौ अस्सी के एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी के बीच में बना है, वो भी क्या आ, जो अभ्यास मैच था भारत का उसमें बना था। तो विकेट बल्लेबाजी के लिए बिल्कुल सूटेबल नहीं है, गेंदबाजी के लिए मदद करने वाली है। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चल सकते हो। बात करते हैं वेन्यू पर खेले गए रिसेंट मुकाबले। आ, आप देखोगे साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच में मुकाबला हुआ था, इसमें साउथ अफ्रीका ने बनाए थे एक सौ तेरह रन और बांग्लादेश को एक सौ नौ पर रोक दिया था। यहां पर आप देखोगे तो आप पाओगे यहां पर दस विकेट पेस बॉलर, स्पिनर को चार विकेट, पेस सॉरी तीन विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट केशव महाराज के थे। जी हाँ दोस्तों, तीन के तीन विकेट केशव महाराज के थे। इससे पहले भारत का मुकाबला हुआ था, भारत ने एक सौ उन्नीस बनाए थे तो पाकिस्तान को एक सौ चौदह मात्र बनाने दिए थे, पंद्रह विकेट पेस बॉलर। जी हाँ दोस्तों, पेस बॉलर ने पंद्रह विकेट तो स्पिनर को मात्र विकेट एक विकेट, वो भी अक्षर पटेल का। आपने देखा होगा यहाँ पर दोनों में ही लेफ्ट आर्म स्पिनर ने आपके लिए विकेट निकाल कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, लेफ्ट आर्म स्पिनर ने विकेट निकाल कर दिया है। यहाँ पर आप देखोगे नीदरलैंड नीदरलैंड 113 रन 9 विकेट और साउथ अफ्रीका 106 रन 6 विकेट। यहाँ पर आप देखोगे पेस बॉलर को 13 विकेट, तो स्पिनर को कोई विकेट नहीं मिला था। फिर आप देखोगे पेस बॉलर का डोमिनेशन और फिर उसके बाद भी पेस बॉलर का, मतलब याद रखिएगा कि आपके लिए पेस बॉलर बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है, स्पिनर इतना ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं रहेगा और संभवतः हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को तो कतई ही ना मिले। हालांकि यूएसए बहुत अच्छी खेलती है, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा, यूएसए बहुत अच्छा खेलती है। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों फैन लाइन इलेवन के बारे में। जिस भाई ने भी डाउनलोड नहीं किया हो वो डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आप राज वन टू थ्री कोड जरूर डाल दीजिएगा। अब कोड डालने से आपके लिए क्या बेनिफिट मिलने वाला है, आपके लिए साइन अप बोनस मिलेगा, दो सौ पचास रुपए का साइन अप बोनस मिलेगा, साथ में हंड्रेड परसेंट जीएसटी रिबेट मिलने वाली है। और आपको इस पर खेलने के लिए क्या ला, क्यों मैं आपको बोलता हूं बार बार कि इस पर आप खेलिएगा, इन्वेस्टमेंट करिएगा। सबसे पहले क्या होगा, लोएस्ट एंट्री फीस है। जी हाँ दोस्तों, लो एंट्री फीस है, इससे कम एंट्री फीस आपके लिए कहीं नहीं मिलने वाली है। तो आप कम से कम कम एंट्री फीस में खेलना चाहते हैं ना, तो आप एक बार जरूर ट्राई कर कर देख सकते हो। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, लेकिन डाउनलोड कर कर राज वन टू थ्री कोड डालना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं दोनों ही टीमों की संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। अब दोस्तों आप एक क्वेश्चन का मुझे आंसर जरूर दीजिएगा। क्वेश्चन मेरा क्या है, क्या इनकी टीम, भारत की टीम क्या दोस्तों यशस्वी जायसवाल को खिला सकती है और विराट कोहली को वापस तीन नंबर पर बल्लेबाजी करा सकती है? क्योंकि विराट कोहली को मेरे हिसाब से तो ओपन नहीं जच रहा है, क्योंकि वो ज्यादा तेज खेलने के लिए जा रहे हैं और ज्यादा तेज खेलने के चक्कर में वो आउट हो रहे हैं। हालांकि मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि टीम के और मेंबर ने परफॉर्मेंस किया हो, विकेट नहीं है मारने लायक, लेकिन थोड़ा लग रहा है मुझे ऐसा कि विराट कोहली को ओपन नहीं करना चाहिए। आप देखोगे रोहित शर्मा तेरह रन और दोस्तों बावन रन, और वेन्यू पर भी आप यही मान लीजिएगा, दो ही मुकाबले हैं अभी जो कि इन्होंने खेले हैं। उसके बाद विराट कोहली चार रन और एक रन, इसमें एक चार चौका मात्र आया। फिर ऋषभ पंत, ये इंपोर्टेंट है, ये आड़े तिरछे होकर दोनों ही मुकाबले में उन्होंने स्कोर किया है, एक में बयालीस रन तो एक में छत्तीस रन। पाकिस्तान के खिलाफ इन्हें चांस मिला था दोस्तों, बयालीस रन बनाए थे ना, तब काफी ज्यादा इन्हें चांस मिला था। चार चांस इनके पाकिस्तान ने ड्रॉप किए थे कैच इनके, तो इंपोर्टेंट प्लेयर है ऋषभ पंत। और खासतौर पर ग्रैंड लीग में यदि आप चाह रहे हो ना इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना, तो बिल्कुल आप डेफिनेटली दे सकते हो। सूर्य कुमार यादव बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं दिख रहा है और वेन्यू भी इनके अकॉर्डिंग नहीं है। इन्हें क्या चाहिए कि बॉल बल्ले पर तेज आए। जी हाँ दोस्तों, बॉल बल्ले पर तेज आए तो उसको ये बाहर उठाकर फेंक सके या अपना जो लेफ्ट शॉट है वो खेल सके मिस्टर थ्री सिक्सटी जैसे। तो ऐसा कुछ इनको अभी देखने को नहीं मिला है, विकेट पर ऐसी मदद देखने को नहीं मिली है। तो सूर्य कुमार यादव लगातार फेल हो रहे हैं और क्या इस मुकाबले में सूर्य कुमार यादव अपना कम बैक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको लगता है तो आप वीडियो पर कमेंट कर कर बता सकते हो कि हाँ सूर्य कुमार यादव आज के मुकाबले में कम बैक कर सकता है। प्लेयर बहुत अच्छा है, यदि आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो ना ग्रैंड लीग में तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में तो शायद नंबर चार का बल्लेबाज मैं ट्राई ना करूं, खासतौर पर यदि भारत पहले बल्लेबाजी करती है। जी हाँ दोस्तों, यदि भारत पहले बल्लेबाजी करती है तो शायद मैंने अपनी स्मॉल लीग की टीम में तो ट्राई ना करूं। फिर हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या को बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई कर लीजिएगा और आप यदि इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देना चाहते हैं ना तो बिल्कुल दे दीजिएगा। क्यों, अब इनका क्या होगा, सबसे पहले तो आप देखिएगा सात रन दो विकेट और फिर यहाँ पर तीन विकेट। बल्लेबाजी तो अच्छी कर ही रहे हैं, बल्लेबाजी तो कर रहे हैं, उसमें तो विदाउट हेजिटेशन कोई बात नहीं, लेकिन उसके साथ साथ दोस्तों गेंदबाजी से विकेट निकाल रहे हैं। आप देख रहे होगे, अब आप बोलोगे बल्लेबाजी कहाँ अच्छी कर रहे हैं, एक मैच में तो बल्लेबाजी आई थी उसमें मात्र सात रन किए थे, लेकिन बल्लेबाजी अच्छी कर रहे हैं। इन्होंने जो अभ्यास मैच हुआ था उसमें टच दिखाया था कि हाँ हार्दिक पांड्या पूरे टच में हैं, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ले सकते हो और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी हार्दिक पांड्या को दे सकते हो। शिवम दुबे आ, दोनों ही मुकाबलों में अभी तो इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया, शायद इन्हें बाहर बिठा दिया जाए और इनकी जगह एसएसबी को खिलाकर विराट कोहली का थोड़ा बैटिंग ऑर्डर फर्स्ट डाउन पर सेट किया जाए, क्योंकि थोड़ी दिक्कत आ रही है। आपको आ, क्या लगता है? मुझे तो लग रहा है कि दिक्कत आ रही है, आपको क्या लगता है? आप वीडियो पर कमेंट कर कर बता सकते हो। फिर रविंद्र जडेजा, इनकी टीम में जगह नहीं बचती बनती है। आप देखोगे लगातार जीरो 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 सब कुछ इनका जीरो जीरो है, तो रविंद्र जडेजा की तो जगह नहीं बनती है टीम में। जी हाँ दोस्तों, रविंद्र जडेजा की टीम में जगह नहीं बनती है, रविंद्र जडेजा को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हो। अक्षर पटेल ने दोनों ही मुकाबलों में विकेट जरूर निकाले हैं और लास्ट मुकाबले में इन्हें प्रमोट किया गया था, इस वजह से जी हाँ दोस्तों प्रमोशन की वजह से अक्षर पटेल को ट्राई कर सकते हो कि प्रमोशन इन्हें कभी भी मिल सकता है। यहाँ पर भी यदि पहले बल्लेबाजी आई और जल्दी विकेट गिरे तो इन्हें प्रमोशन मिल सकता है और सूर्य कुमार यादव को थोड़ा नीचे बल्लेबाजी कराई जा सकती है। इस बात को आप ध्यान में रखकर चल सकते हो, इसलिए अक्षर पटेल को आप अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। जस्सी जैसा कोई नहीं। जी हाँ दोस्तों, लास्ट में लास्ट मुकाबला तो पाकिस्तान के खिलाफ हो रहा था ना, तब शायद आपने टीवी खोली हो या नहीं खोली हो, मैं तो मैच देख रहा था। भारत का विनिंग परसेंटेज आ रहा था दस और पाकिस्तान का आ रहा था नब्बे। फिर बुमराह हमारे गेंदबाजी करने के लिए आए। जी हाँ दोस्तों, फिर हमारे हमारे बुमराह गेंदबाजी करने के लिए आए और गेंदबाजी करने के लिए आए, पूरी प्रिडिक्शन चेंज कर दी और रिजवान को आउट कर दिया। तो मतलब आप समझ सकते हो ऐसी जैसे विराट कोहली ने वो दो सिक्स मारे थे ना हैरिस राउफ में, ऐसे ही दोस्तों जसप्रीत बुमराह ने गेंदबाजी की थी, इससे कम क्रेडिट इन्हें नहीं दिया जा सकता। और आज के मुकाबले में हमारी बेस्ट चॉइस है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। उसके बाद मोहम्मद सिराज जीरो रन और एक विकेट। फिर अर्शदीप सिंह देखोगे तो ये भी ठीक है दोस्तों, एक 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 विकेट और दो विकेट।
ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं अर्शदीप सिंह, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। एक लेफ्ट आर्म है तो उन्हें ये बेनिफिट मिलता है, इसलिए आप अर्शदीप सिंह को भी ट्राई कर कर चल सकते हो। ये भारत की संभावित ग्यारह हुई। अब हम बात करेंगे दोस्तों United States of America की। अमेरिका के बारे में बात करें, स्टीवन टेलर बहुत अच्छे प्लेयर है। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छे प्लेयर है, लेकिन आप देखोगे लगातार इनका फेल्यूर आया है। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर कर चल सकते हो, इंपोर्टेंट चॉइस आपके लिए हो सकती है। और यदि आप ग्रैंड लीग ट्राई कर रहे हो ना, तब आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। मोनांक पटेल एक गुजरात में जन्मे हुए हैं दोस्तों, और पाकिस्तान देखकर ये पागल हो गए थे, जैसे कि हर एक भारतीय पागल हो ही जाता है, और शानदार पचास रन की इनिंग्स खेल कर दी, और उससे पहले इन्होंने सोलह रन बनाए। बहुत अच्छे प्लेयर हैं और टीम के कैप्टन भी हैं, तो बिल्कुल मोनांक पटेल को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद देख रहे हो एंड्रियास गॉस पैंतीस रन पैंसठ रन, बिल्कुल इन्हें तो आप ट्राई कर ही लेना, आ, ये तो लगातार अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। उसके बाद एरॉन जोन्स, यहाँ पर सैंतालीस और यहाँ पर चौरानवे, कुल मिलाकर दोनों ही मुकाबलों में एरॉन जोन्स और ये तेम्बा बमुबा का अपडेटेड वर्जन है। जी हाँ दोस्तों, तेम्बा बमुबा का अपडेटेड वर्जन। यदि आप मैच नहीं देखते तो आप इन्हें एक बार जरूर देखिएगा, सेम तेम्बा बमुबा जैसे दिख, दिख, दिखने में लग रहे हैं। तो एरॉन जोन्स को आप ट्राई अपनी टीम में कर कर चल सकते हो। उसके बाद आप देखोगे कोरी एंडरसन, आ, ये भी इंपोर्टेंट है, एक विकेट और यहाँ पर विकेट नहीं मिला। हालांकि इनकी टीम इनके ऊपर इतना ज्यादा भरोसा नहीं जता रही है। जी हाँ दोस्तों, आपने सुपर ओवर में भी देखा होगा आ, कि हरमीत सिंह को बल्लेबाजी के लिए भेजा था, और वहां पर भी दोस्तों इनकी जगह कोरी एंडरसन की जगह नीतीश कुमार को, हालांकि नीतीश कुमार का दाव, इनका नीतीश कुमार वाला जो दाव था ना इन्होंने चला था वो फेल होती ही नजर आ रहा था, लेकिन लास्ट में नीतीश कुमार ने एक चौका देकर पूरे पाप धो लिए जब मैच टाई करवाया तब। फिर आप देखोगे आप यहाँ पर कैंजिस कैंजिंग तीन विकेट और जीरो विकेट, आ, जसदीप सिंह एक विकेट जीरो विकेट, कोई मतलब नहीं है। अली खान ये ठीक ऑप्शन है, अली खान और नेत्रवलकर, जी हाँ दोस्तों सौरभ नेत्रवलकर और अली खान, इन दोनों में से आप अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो, ये दोनों ही इंपोर्टेंट है। नेत्रवलकर ने तीन विकेट निकाली। जो मैं बात बता रहा ना कि भारतीय भारतीय पाकिस्तान को देखकर अपने आप परफॉर्मेंस करने लगे। जी हाँ दोस्तों, जो भी भारतीय थे ना वो पाकिस्तान की टीम को देखकर अपने आप परफॉर्मेंस करने लगे, चाहे वो नेत्रवलकर हो या फिर दोस्तों मोनांक पटेल हो या फिर वो विजयी चौका मतलब ड्रा करने कराने वाला चौका दोस्तों नीतीश कुमार का, भारत के सभी प्लेयरों ने परफॉर्मेंस कर कर दिया था। कुल मिलाकर आपके लिए इनकी टीम में यदि बात की जाए इंपोर्टेंट प्लेयर जिन्हें आप ट्राई कर कर चल सकते हो वो कौन कौन सी हैं, वो सबसे सबसे पहले देखिएगा टेलर है, मोनांक पटेल है और दोस्तों यहां से गॉस है, और फिर आप देखोगे एरोन जेंस, एरोन जेंस के बाद कोरी एंडरसन, कोरी एंडरसन के बाद सौरभ नेत्रवलकर। एक दो तीन चार पांच, चार पांच प्लेयर इनकी टीम में ऐसे मिल जाते हैं दोस्तों, छह प्लेयर जिन्हें आप ट्राई कर सकते हो, अपनी स्मॉल लीग की टीम हो या फिर ग्रैंड लीग की टीम हो, उन्हें इस, इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर कर चल सकते हो। लेकिन याद रखिएगा हमने आपके लिए कॉम्बिनेशन एक रेडी कर कर रखा है और बहुत शानदार वो कॉम्बिनेशन है, वो आप एक बार देख लीजिएगा। सबसे पहले कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफ चॉइस, आ, तो इस वेन्यू पर तो आपके लिए बॉलर ही सेफ चॉइस है मेरे हिसाब से। जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और रोहित शर्मा को मैं यहाँ पर ले आया, इनकी जगह आप आ, मोहम्मद सिराज को डाल सकते हो, क्योंकि सिराज का इतना अच्छा गेंदबाजी चल नहीं रहा ना, इसलिए मैंने सिराज को नहीं डाला। सिराज ने ऐसी विकेट पर आ, ऐसी पिच पर विकेट नहीं निकाला जहां पर सभी विकेट निकाल कर इन्हें दे रहे थे, तो सिराज का थोड़ा फॉर्म तो नीचे है, इस बात को तो आप मानकर चल सकते हो। फिर आप देखोगे विराट कोहली है, मोहम्मद सिराज है और जॉन्स है, एरॉन जॉन्स है, इन्हें मैंने अपने रिस्की ऑप्शन में रखा है। विराट कोहली को मैं रिस्की में नहीं रखना चाहता, ये हमेशा सेफ ऑप्शन है, लेकिन थोड़ा फॉर्म ऊपर नीचे चल रहा है, फॉर्म नहीं कहेंगे ऊपर नीचे, आ, जो वेन्यू है ना एक्चुअल में वेन्यू इतनी अच्छी नहीं है बल्लेबाजों के हिसाब से, इसलिए मैंने विराट कोहली को थोड़ा रिस्की ऑप्शन में रखा है। तो चलिए बात करते हैं अब हम दोस्तों आ, एक जो कॉम्बिनेशन हमने आपके लिए रेडी करके रखा है वो देख लीजिए आप। यहाँ पर ऋषभ पंत, विराट कोहली और रोहित शर्मा है। एरन जॉन्स को ट्राई किया है। यहाँ पर आप देखो कोरी एंडरसन, हार्दिक पांड्या, आ, फिर आ, स्टीवन टेलर हैं, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह के साथ दोस्तों सौरभ नेत्रवलकर। ये अभी हमने आ, जो हमारी ड्रीम टीम थी वो बनाई है, लेकिन जो फाइनल टीम है वो आपके लिए Telegram पर अपडेट मैं कर दूंगा, तो आप Telegram ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।